Hello friends, welcome to Naukri Aspirant. तो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? आई होप आप सब अच्छे होंगे। आज हम डिस्कस करने वाले हैं 24 मार्च 2023 की DailyCurrentAffairs, जो आपके आने वाले हर एग्जाम के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं। फ्रेंड्स, अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करें और शेयर करें, साथ ही बेल आइकन पर प्रेस भी कर दें ताकि कोई भी न्यू वीडियो आए उसका नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। पीडीएफ्स और नोट्स के लिए भी आप हमारी वेबसाइट पर विजिट कर सकते हैं। हमारी वेबसाइट है W W W dot Naukri Aspirant dot com. तो चलो फ्रेंड्स, शुरू करते हैं हमारे आज की वीडियो। वीडियो को शुरू करने से पहले वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर देना। यह था कल का प्रश्न जिसका आंसर सभी ने अच्छे से दिया था। वैश्विक आतंकवाद सूचकांक 2023 में भारत कौन से स्थान पर है? जिसका राइट आंसर था तेरहवें स्थान पर और सबसे फर्स्ट स्थान पर था अफगानिस्तान। अब हम देखते हैं 23 मार्च 2023 के रिवीजन क्वेश्चन। क्रोल की एक रिपोर्ट के अनुसार साल 2022 में भारत के सबसे मूल्यवान सेलिब्रिटी कौन बने? रणवीर सिंह। किस राज्य सरकार ने हाल ही में दयालु योजना शुरू की है? हरियाणा राज्य सरकार ने। विदेश राज्य मंत्री मीनाक्षी लेखी ने किस देश में भारत महोत्सव का वर्चुअली उद्घाटन किया है? कुवैत देश में। किस शहर में भारत और अफ्रीका के बीच सैन्य अभ्यास अफेंडेक्स 23 का आयोजन किया गया है? पुणे शहर में। किस भारतीय उद्योगपति को विशिष्ट सेवा के लिए ऑर्डर ऑफ ऑस्ट्रेलिया में नियुक्त किया गया है? रतन टाटा को। किसे 2022 के लिए हॉकी इंडिया पुरुष प्लेयर ऑफ द ईयर पुरस्कार के लिए चुना गया है? हार्दिक सिंह को। और महिला प्लेयर ऑफ द ईयर के लिए किसे चुना गया था? सविता पुनिया को चुना गया था। प्रोजेक्ट लाइन के तहत किस राज्य सरकार ने वृद्धा वन्य जीव अभ्यारण्य को एशियाई शेरों के लिए दूसरे घर के रूप में प्रस्तावित किया है? गुजरात राज्य सरकार ने किया है। एमसीएफ रायबरेली हॉकी स्टेडियम का नाम किस हॉकी खिलाड़ी के नाम पर रखा गया है? रानी रामपाल की। और रानी रामपाल कहाँ की है? ये हरियाणा की शाहबाद जिले की है। विश्व मौसम विज्ञान दिवस मनाया जाता है 23 मार्च को मनाया जाता है और 23 मार्च को शहीदी दिवस भी मनाया जाता है, याद रखना फ्रेंड्स। किस राज्य की पहली ट्रांसजेंडर वकील के रूप में पदा लक्ष्मी बार काउंसिल में नामित की गई है? केरल राज्य की। अब हम देखते हैं हमारी आज की करंट अफेयर। हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है, किसे इन्वेस्ट इंडिया के नए एमडी और सीईओ के रूप में नियुक्त किया गया है? तो किसे नियुक्त किया गया है, इसका आंसर बताओ क्या हो जाएगा?
इन्वेस्ट इंडिया के नए एमडी और सीईओ के रूप में नियुक्त किया गया है? तो हमारा राइट आंसर हो जाएगा ए, मनमीत के नंदा को। मनमीत के नंदा को इंडिया के नए एमडी और सीईओ के रूप में नियुक्त किया गया है। आपको बता दें फ्रेंड्स, मनमीत के नंदा पहले उद्योग और अंतरा आंतरिक व्यापार विभाग के संयुक्त सचिव पद पर थी। पहले ये उद्योग और आंतरिक व्यापार विभाग में संयुक्त सचिव पद पर थी और अब इनको इंडिया के नए एमडी और सीईओ के रूप में नियुक्त कर लिया गया है। आगे चलते हैं, अदर इम्पोर्टेंट न्यूज है इसकी। USA heritage hall of fame पर जगह पाने वाले पहले भारतीय सामाजिक मनोवैज्ञानिक कौन बने? रामधर सिंह। किस वरिष्ठ अधिवक्ता को भारत के नए अटॉर्नी जनरल के रूप में नामित किया गया है? आर वेंकट रमनी को। देश के अगले चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? अनिल चौहान को। किस वरिष्ठ आईएएस अधिकारी के ईएसआईसी का महानिदेशक नियुक्त किया गया है? राजेंद्र कुमार को। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, क्यूएस वर्ल्ड यूनिवर्सिटी रैंकिंग में इंजीनियरिंग और टेक्नोलॉजी में कौन सा संस्थान भारत के पहले स्थान पर है? तो कौन सा संस्थान है जो भारत में पहले स्थान पर है? आंसर क्या होगा फ्रेंड्स इसका, जल्दी से बताइए। क्यूएस वर्ल्ड यूनिवर्सिटी रैंकिंग में इंजीनियरिंग और टेक्नोलॉजी में कौन सा स्थान भारत में पहले स्थान पर है? तो हमारा राइट आंसर हो जाएगा C, IIT Bombay. IIT Bombay जो भारत में पहले स्थान पर है और विश्व के स्तर पर पूछा जाए तो विश्व के स्तर पर यह सैंतालीसवें स्थान पर है। आईआईटी बॉम्बे भारत पर पहले स्थान पर है और विश्व स्तर पर पूछा जाए तो यह सैंतालीसवें स्थान पर है। आईआईटी बॉम्बे को क्यूएस वर्ल्ड यूनिवर्सिटी रैंकिंग में 100 में से 80.4 अंक हासिल हुए हैं। अदर इम्पोर्टेंट न्यूज है इसकी, भारतीय उच्चायोग ने किस देश के सबरागामुवा विश्वविद्यालय में हिंदी पीठ स्थापित करने के लिए समझौता किया है? श्रीलंका देश के। भारत का पहला वन विश्वविद्यालय किस राज्य में स्थापित किया जाएगा? तेलंगाना राज्य में। किसके द्वारा छात्रों और कर्मचारियों की शिकायत के लिए ई समाधान नामक पोर्टल लॉन्च किया जाएगा? विश्वविद्यालय अनुदान आयोग के द्वारा। किसे भारतीय विश्वविद्यालय के संघ के अध्यक्ष के रूप में नियुक्त किया गया है? सुरंजन दास को। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा फ्रेंड्स, वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर देना, साथ ही साथ साथ ही कमेंट्स करके बताना वीडियो कैसी लगी। किस राज्य में एशिया के सबसे बड़े चार मीटर टेलीस्कोप का उद्घाटन किया गया है? तो किस राज्य में किया गया है ये? आंसर क्या होगा इसका फ्रेंड्स, जल्दी से बताइए।
किस राज्य में एशिया के सबसे बड़े चार मीटर टेलीस्कोप का उद्घाटन किया गया है? तो हमारा राइट आंसर हो जाएगा डी, उत्तराखंड राज्य में। उत्तराखंड राज्य में एशिया के सबसे बड़े चार metre international liquid mirror telescope का उद्घाटन किया गया है। और ये उद्घाटन कब किया गया है? तो ये उद्घाटन 21 मार्च को उत्तराखंड के देवस्थल पर इस टेलीस्कोप को लॉन्च किया गया है। एशिया के सबसे बड़े चार metre international liquid mirror telescope को 21 मार्च को उत्तराखंड के देवस्थल पर लॉन्च किया गया है। और इसका उद्घाटन किसने किया है? तो इसका उद्घाटन किया है विज्ञान और प्रौद्योगिकी मंत्री जितेंद्र सिंह ने किया है। किसने किया है? विज्ञान प्रौद्योगिकी मंत्री जितेंद्र सिंह ने इसका उद्घाटन किया है। और ये कहाँ पर किया है? तो उत्तराखंड के देवस्थल पर इसको लॉन्च किया गया है 21 मार्च को। आगे चलते हैं। अदर इम्पोर्टेंट न्यूज इसकी, भारत का पहला ई मछली बाजार ऐप फिश वाला किस राज्य में लॉन्च किया गया है? असम राज्य में। रिलायंस इंडस्ट्रीज किस राज्य में भारत का पहला और दुनिया का सबसे बड़ा कार्बन फाइबर प्लांट बनाएगी? गुजरात राज्य का। किस राज्य में देश में अपनी तरह का पहला राज्य पुलिस एकीकृत कमान और नियंत्रण केंद्र का उद्घाटन किया गया है? तेलंगाना राज्य में। विश्व का पहला संस्कार केंद्र भारत के किस राज्य में खोला जाएगा? झुंझुनू, राजस्थान में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस स्टील कंपनी को भारत का पहला आग प्रतिरोधी स्टील बनाने के लिए बी आई एस लाइसेंस मिला है? तो किसको मिला है ये? आंसर क्या होगा फ्रेंड्स, जल्दी से बताइए। किस स्टील कंपनी को मिला है ये लाइसेंस? बी आई एस लाइसेंस मिला है। किस स्टील कंपनी को भारत का पहला आग प्रतिरोधी स्टील बनाने के लिए बी आई एस लाइसेंस मिला है? तो हमारा राइट आंसर हो जाएगा बी, जिंदल स्टील कंपनी को। जिंदल स्टील कंपनी को पहला आग प्रतिरोधी स्टील बनाने वाला बी आई एस लाइसेंस मिला है। और आपको बता दें फ्रेंड्स, ये भारत में पहली बार ऐसा हुआ है गैर ज्वलनशील स्टील इमारतें बनेगी। भारत में पहली बार बनेगी ये आग प्रतिरोधी स्टील बनाने वाली इमारतें। आगे चलते हैं। अदर इम्पोर्टेंट न्यूज इसकी, किस बैंक के द्वारा भारत की पहली इलेक्ट्रॉनिक बैंक गारंटी जारी की है? H D F C bank के द्वारा। किस कंपनी के द्वारा भारत का पहला स्वदेश निर्मित लिथियम आयन सेल पेश किया गया है? ओला कंपनी के द्वारा। कंटार ब्रांड इंडिया रिपोर्ट के अनुसार भारत के सबसे मूल्यवान कंपनी कौन सी बन गई है? टाटा कंसल्टेंसी सर्विसेज। किस कंपनी के साथ भारतीय एयरटेल ने एयरटेल के एज कंप्यूटिंग प्लेटफॉर्म को तैनात करने के लिए करार दिया है? आईबीएम को, आईबीएम कंपनी को दिया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वकीलों की सुरक्षा के लिए अधिवक्ता संरक्षण कानून बनाने वाला पहला राज्य कौन सा बन गया है? तो कौन सा बना है ये राज्य वकीलों की सुरक्षा के लिए? वकीलों की सुरक्षा के लिए अधिवक्ता संरक्षण कानून बनाने वाला पहला राज्य कौन सा बना है? तो हमारा राइट आंसर हो जाएगा सी, राजस्थान। राजस्थान राज्य बना है वकीलों की सुरक्षा के लिए कानून बनाने वाला पहला राज्य। आगे चलते हैं, अदर इंपॉर्टेंट न्यूज है, सेमीकंडक्टर नीति शुरू करने वाला भारत का पहला राज्य कौन से बन गया है? गुजरात राज्य। प्री प्राइमरी स्तर पर एनईपी लागू करने वाला भारत का पहला राज्य कौन सा बना है? उत्तराखंड राज्य। संपत्ति पंजीकरण को डिजिटाइज करने वाला देश का पहला राज्य कौन बन गया है? महाराष्ट्र राज्य। हर घर जल प्रमाणन प्राप्त करने वाला भारत का पहला राज्य कौन सा बना है? गोवा राज्य। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा। फ्रेंड्स, वीडियो को लाइक शेयर करते जाना भूलना मत। किस राज्य सरकार द्वारा मानव हाथी संघर्ष रोकने के लिए गज मित्र पहल आरंभ की गई है? तो किस राज्य सरकार के द्वारा की गई है यह पहल? आंसर बताइए। किस राज्य सरकार द्वारा मानव हाथी संघर्ष रोकने के लिए गज मित्र पहल प्रारंभ की गई है? तो हमारा राइट आंसर हो जाएगा ए, पश्चिम बंगाल राज्य सरकार द्वारा। पश्चिम बंगाल राज्य सरकार के द्वारा गज मित्र पहल प्रारंभ की गई है, जो हाथियों के संरक्षण के लिए की गई है। अदर इंपॉर्टेंट न्यूज है, किस राज्य सरकार ने ग्रामीण पिछवाड़े सुअर पालन योजना की शुरुआत की है? ग्रामीण पिछड़े वाड़े पिछवाड़े सुअर पालन योजना की शुरुआत की है मेघालय राज्य ने। केंद्रीय पर्यावरण मंत्रालय ने किस राज्य के लिए नई तटीय क्षेत्र प्रबंधन योजना को मंजूरी दी है? कर्नाटक राज्य को। किस राज्य सरकार द्वारा नई स्कूल स्वास्थ्य योजना सेहत शुरू किया गया है? हरियाणा राज्य सरकार के द्वारा। किस राज्य सरकार ने छात्राओं के लिए पुदुमाई पुदुमाई पेन योजना की शुरुआत की है? तमिलनाडु राज्य में। निश्चय 2.0 पोर्टल जिसे हाल ही में लॉन्च किया गया है, किस बीमारी से संबंधित है? क्षय रोग। नेक्स्ट क्वेश्चन है, साजिबू नोंगमा पनबा किस राज्य में बनाए जाने वाला चंद्र वर्ष है? तो किस राज्य में बनाया जाता है ये चंद्र वर्ष? साजिबू नोंगमा पनबा किस राज्य में बनाए जाने वाला चंद्र वर्ष है? तो हमारा राइट आंसर हो जाएगा बी, मणिपुर में। मणिपुर राज्य में साजिबो नोंगमा पनबा ये चंद्र नववर्ष मनाया जाता है और ये सन महम सन महम धर्म के अनुयायियों के द्वारा बनाया जाता है। मणिपुर में सन महम धर्म के अनुयायियों के द्वारा चंद्र नववर्ष मनाया जाता है और इनको मणिपुर की एक मितेई जनजाति है। मितेई जनजाति में ये चंद्र नववर्ष ज़्यादातर मनाया जाता है। मितेई जनजाति के द्वारा साजिबो नोगपा पनबा ये उत्सव मनाया जाता है और ये सन महम धर्म के अनुयायियों के द्वारा ज़्यादातर मनाया जाता है, जो मणिपुर राज्य में है। आगे चलते हैं। अदर इम्पोर्टेंट न्यूज़ है इसकी। किस केंद्रीय मंत्री द्वारा भारत भाग्य विधाता महोत्सव का उद्घाटन किया गया है? स्मृति जुबिन ईरानी के द्वारा। किस भारतीय शहर में बाईसवें भारत रंग महोत्सव का शुभारंभ किया गया है? मुंबई शहर में। तीसरा राष्ट्रीय युवा संसद महोत्सव कहाँ आयोजित किया गया है? नई दिल्ली में। किस मंत्रालय द्वारा स्वच्छ अमृत महोत्सव का शुभारंभ किया गया है? आश्वासन और शहरी कार्य मंत्रालय के द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, किस शहर में आरबीआई का डेटा सेंटर और साइबर सुरक्षा परीक्षण संस्थान स्थापित किया जाएगा? तो किस शहर में किया जाएगा ये? आंसर बताओ फ्रेंड्स। किस शहर में आरबीआई का डेटा सेंटर और साइबर सुरक्षा परीक्षण संस्थान स्थापित किया जाएगा? तो हमारा राइट आंसर हो जाएगा डी, भुवनेश्वर। भुवनेश्वर शहर में आरबीआई के गवर्नर शक्तिकांत शक्तिकांत दास के द्वारा ग्रीनलैंड डेटा सेंटर और साइबर सुरक्षा परीक्षण संस्थान स्थापित किया जाएगा। किसके द्वारा स्थापित किया जाएगा ये? भुवनेश्वर में किया जाएगा आरबीआई के गवर्नर शक्तिकांत द्वारा। ग्रीनफील्ड ग्रीनफील्ड डेटा सेंटर है इसका नाम, और साइबर सुरक्षा परीक्षण स्थान स्थापित किया जाएगा भुवनेश्वर शहर में। अदर इम्पोर्टेंट न्यूज़ इसकी, प्रधानमंत्री मोदी ने किस शहर में भारत का पहला अंतर्राष्ट्रीय बुलियन एक्सचेंज आईआईबीएक्स लॉन्च किया है? गांधीनगर में। किस शहर में भारत का पहला ब्रेन हेल्थ क्लिनिक शुरू किया गया है? बेंगलुरु शहर में। किस शहर में भारत का पहला थ्री डी प्रिंटेड मानव कॉर्निया विकसित किया गया है? हैदराबाद शहर में। भारत के किस शहर में सबसे लंबा डबल डेकर फ्लाईओवर बनाने का रिकॉर्ड बनाया गया है? नागपुर शहर में। किस शहर में अमित शाह की अध्यक्षता में तेईसवीं केंद्रीय क्षेत्रीय परिषद बैठक का आयोजन किया गया है? भोपाल शहर में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्व क्षय दिवस मनाया जाता है, तो कब मनाया जाता है विश्व क्षय दिवस? आंसर बताइए फ्रेंड्स। विश्व क्षय दिवस मनाया जाता है 24 मार्च को। 24 मार्च को विश्व क्षय रोग दिवस मनाया जाता है, जिसे टीबी भी कहते हैं। टीबी कब मनाया जाता है? 24 मार्च को मनाया जाता है, क्योंकि इसी दिन 24 मार्च अठारह को जर्मन के चिकित्सक रॉबर्ट कोच ने इस घातक बीमारी के लिए बैक्टीरिया की खोज की थी। इस बीमारी की रोकथाम के लिए एक बैक्टीरिया की खोज की थी 24 मार्च अठारह को जर्मन के चिकित्सक रॉबर्ट कोच ने। इसी दिन, इसलिए इसी दिन 24 मार्च को विश्व क्षय रोग दिवस या टीबी दिवस मनाया जाता है। अदर इंपॉर्टेंट न्यूज़ इसकी। उनतीस जनवरी को भारतीय समाचार पत्र दिवस मनाया जाता है और तीस जनवरी को विश्व कुष्ठ दिवस। इकतीस जनवरी को अंतर्राष्ट्रीय जेब्रा दिवस मनाया जाता है, जेब्रा दिवस। और एक फरवरी को भारतीय तट रक्षक दिवस मनाया जाता है। दो फरवरी को विश्व आर्द्र भूमि दिवस मनाया जाता है। चार फरवरी को विश्व कैंसर दिवस और आठ फरवरी को सुरक्षित इंटरनेट दिवस मनाया जाता है। आज का हमारा प्रश्न है फ्रेंड्स, वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना, साथ ही साथ शेयर कर देना वीडियो को। अगर अभी तक हमारी वीडियो को शेयर नहीं किया है, लाइक कर देना और कमेंट करके बताना है वीडियो कैसी लगी। वर्ल्ड हैप्पीनेस रिपोर्ट 2023 के अनुसार कौन सा देश दुनिया में सबसे खुश देशों की सूची में शीर्ष पर है? तो कौन सा देश है जो सबसे शीर्ष पर है वर्ल्ड हैप्पीनेस रिपोर्ट के अनुसार? तो हमारा राइट आंसर आप सभी को कमेंट बॉक्स में बताना है। सामान्य ज्ञान डोज देखते हैं हमारा। वित्त आयोग की नियुक्ति कौन करता है? राष्ट्रपति। भारत के संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत एक वित्त आयोग की स्थापना की व्यवस्था है? अनुच्छेद 280 के अंतर्गत। भारत में योजना आयोग किसके निर्देशों के मार्गदर्शन पर कार्य करता है? राष्ट्रीय विकास परिषद के मार्गदर्शन में। संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत निर्वाचन आयोग के गठन का प्रावधान है? अनुच्छेद 324 के अंतर्गत। नई अखिल भारतीय सेवा की स्थापना का अधिकार किसे है? संसद को है। संघ लोक सेवा आयोग के अध्यक्ष तथा नए अध्यक्ष का कार्यकाल पदभार ग्रहण करने की तिथि से कितना समय होता है? छः वर्ष तक अथवा पैंसठ वर्ष की आयु तक होता है। छः वर्ष तक या अथवा पैंसठ वर्ष की आयु तक होता है संघ लोक सेवा आयोग अध्यक्ष का कार्यकाल। तो फ्रेंड्स, आज की हमारी वीडियो कैसी लगी कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना, साथ ही वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर कर देना, साथ ही बेल आइकन पर क्लिक कर देना ताकि हमारी कोई भी न्यू वीडियो आए उसका नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। पीडीएफ्स और नोट्स के लिए भी आप हमारी वेबसाइट पर विजिट कर सकते हैं। हमारी वेबसाइट है W W W dot Naukri aspirant dot com. Thank you friends, bye bye, Radhe Radhe, take care.